हेलो गाइस, मैं हूं आपका अपना रवि और आपका स्वागत है मेरे channel the world of R K B. So guys, आज मैं आप लोगों को एक नया टॉपिक लेके आया हूं और एक्चुअली में मेरे को काफ़ी टाइम से बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे, मेरे सारे वीडियो में कमेंट्स आ रहे थे कि आप एक वीडियो बनाइए। यहाँ पे युगांडा में एक रोको कंस्ट्रक्शन कंपनी है, रोको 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 करके नाम आ रहा था, बट मैंने जब उसको गूगल में सर्च किया तो कंपनी का नाम है रोको कंस्ट्रक्शन लिमिटेड। तो काफ़ी लोगों को वैकेंसीज आई है इंडिया में, तो वो मुझे कमेंट कर रहे थे कि आप बताइए कैसी है कंपनी, क्या कैसा है, क्योंकि मुझे भी आइडिया नहीं था। बाद में मैं तो डिसाइड किया कि चलो ठीक है, मैं वीडियो बना देता हूँ। लोगों ने बोला भी कि वीडियो बना दीजिए इसका, तो लोगों को कंफर्टेबल हो जाएगा, तो मैं आज वही वीडियो बना रहा हूँ। तो एक्चुअल में कंपाला में है रो, रोको कंस्ट्रक्शन लिमिटेड कंपनी और ये बहुत बड़ी कंपनी है। नाइनटीन सिक्सटी नाइन को इस कंपनी की स्थापना हुई है और ये कंपाला में है कंपनी। क्योंकि मुझे पर्सनली नहीं है आइडिया, और आप लोग एकदम क्लियरली सुन लीजिए कि मुझे पर्सनली इस कंपनी के बारे में आइडिया नहीं है और ना ही मैं इस कंपनी को पर्सनली जानता हूँ। ये बात सही है कि मैं कंपाला में ही रहता हूँ और मैंने गूगल में सर्च किया तो ये कंपनी कंपाला में ही है और इसके बहुत सारे ब्रांच हैं, जैसे रावंडा में भी मैंने देखा, युगांडा में भी देखा, काफ़ी सारे इनके प्रोजेक्ट्स चालू हैं और बेसिकली ये कंस्ट्रक्शन कंपनी है। अब जैसे कि लोगों ने कमेंट किया, किसी को ड्राइवर के लिए चाहिए, कोई आ, अपना ऑपरेटर के लिए वैकेंसी आई है, किसी को अलग अलग से I mean that की डिपार्टमेंट वाइज वैकेंसी आई है। तो लोग पूछ रहे थे कि कंपनी कैसी है, कंपनी सही है कि गलत है, कंपनी फ्रॉड है। तो भाई साहब मुझे मतलब कि इंटरनली नहीं पता है कि कंपनी अच्छी है या बुरी है या फ्रॉड है। हाँ, कंपनी का मैंने गूगल में सर्च किया उसकी वेबसाइट में, तो कंपनी बहुत पुरानी है, नाइनटीन सिक्सटी नाइन की कंपनी है और अच्छा खासा बड़ा प्रोजेक्ट है। तो जैसे कि एक दो भाई लोग से मेरी बात हुई, उन्होंने मेरे को फेसबुक में मैसेज किया था, तो उन्होंने बोला कि ये वैकेंसी है और आप कंपनी के बारे में बताइए। तो कंपनी के बारे में मैंने बता दिया कि भाई कंपनी कंपाला में है, जहां मैं रहता हूं उसी के अराउंड में है, आठ दस किलोमीटर के आसपास में है और कंस्ट्रक्शन कंपनी है। फिर उन्होंने बोला कि कंपनी फ्रॉड तो नहीं है, तो मुझे नहीं आइडिया कि कंपनी फ्रॉड है कि नहीं है। हाँ, वेबसाइट में गूगल में चेक करने के बाद में मुझे आइडिया लगा कि हाँ कंपनी अच्छी है, पुरानी कंपनी है। अब कंपनी के अंदर वैकेंसी है कि नहीं है वो मुझे आइडिया नहीं है, क्योंकि जो भी चीज़ें मुझे मालूम पड़ रही हैं कमेंट से मालूम पड़ रही हैं और जो इंडिया में लोग बैठे हुए हैं उन्होंने बोला कि यहाँ पे दिल्ली की कोई एजेंसी है जो कि उनको हायर कर रही है, मीन्स थर्ड पार्टी का काम कर रही है। एक चीज़ मुझे लगी कि जैसे एक दो लोगों ने मुझे बताया कि पर पर्सन या कि भाई ने अपने बारे में बताया कि एक अगर मुझे जॉब वो लोग प्रोवाइड करेंगे तो एक लाख रुपए वो मुझसे लेंगे, इसके बाद में वो मुझे जॉब प्रोवाइड करेंगे। तो जहाँ तक मेरा मानना है कि आ, और आजकल बहुत फ्रॉड भी हो रहे हैं, बहुत सारी कंसल्टेंसियां हैं, पैसे ले लेती हैं और बाद में जॉब प्रोवाइड नहीं कराती हैं। और एक चीज़ और कि कोई भी अगर जेन्युइन कंपनी है, रियल कंपनी है, तो वो कभी भी एम्प्लॉय से पैसे नहीं मांगती है। वो डायरेक्ट जो I mean that की कंसल्टेंसी कंपनी रहेगी वो डायरेक्ट एम्प्लॉयर से पैसा मांगती है, और जो भी उसका चार्जेस रहते हैं, वन मंथ की सैलरी, टू मंथ की सैलरी, बट वो एम्प्लॉय से नहीं मांगती है, ठीक है ना। बट यहाँ पे लोगों से पैसा मांगा जा रहा है, तो वो चीज़ मेरे को समझ में नहीं आई। तो मेरा तो पर्सनली यही मानना है और कहना है कि भाई कभी भी पैसे दे के मत आओ, ठीक है। और अगर आपको बहुत आने की इच्छा है तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपके पैसे हैं, आप रिस्क लेना चाहते हो। मैं नहीं चाहता कि आप दूसरे से पैसा लो, कर्ज लो, फिर इसके बाद में कंसल्टेंसी को दो और फिर आपको जॉब भी ना मिले। तो इस चीज़ का ना बहुत ही केयरफुली ध्यान से करना कि क्योंकि क्या है ना कि आप कौन सी तकलीफ में हो, बहुत सारी प्रॉब्लम है, दूसरे से पैसे लेके आओ, जॉब भी ना मिले तो एक बात हो गई। दूसरा कैसा है कि कुछ लोगों ने मेरे को बताया कि यहाँ पे जैसे ड्राइवर का जॉब है, ठीक है, और भी लेबर वर्क का जॉब है। तो मुझे एक चीज़ डाउटफुल लगी, जैसे कंसल्टेंसी हायर कर रही है, बुला रही है तीसरी कंपनी के एम्प्लॉयर के लिए, जो कि रोको कंपनी है, क्योंकि कंपाला में, युगांडा में लेबर बहुत सस्ता है। ड्राइवर की जो सैलरी है वो अगर इंडियन करेंसी में इससे बोलो तो पाँच हज़ार, छः हज़ार, सात हज़ार, आठ हज़ार, ज़्यादा से ज़्यादा दस हज़ार इंडियन करेंसी में, इससे ज़्यादा नहीं है। तो और इससे कम में यहाँ पे एवरेज में पाँच से छः हज़ार इंडियन करेंसी में लोगों यहाँ पे लोग जॉब करते हैं। तो मुझे एक चीज़ समझ में नहीं आई कि क्यों कोई कंपनी इतना बड़ा इतना खर्चा करके वहाँ से किसी को लेके आएगी। मैं जस्ट मेरा ये व्यू है, ये मेरा मानना है, बाकी का मुझे नहीं पता कंपनी के अंदर क्या चल रहा है, बाहर क्या चल रहा है, मैं कुछ भी नहीं जानता हूँ। जो भी आपको बताया मैं कंपनी के बारे में, जो उसकी प्रोफाइल देखा उसके बारे में बताया कि हाँ कंपनी है। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे लेबर इतना सस्ता है और यहाँ पे दूसरी चीज़ ड्राइवर लोगों की सैलरी इतनी कम है, तो वो क्यों दूसरी कंट्री से इतना ज़्यादा खर्चा करके लोगों को लेके आएंगे। ये हर कैंडिडेट को जो जॉब के लिए अप्लाई कर रहा है उसके दिमाग में क्वेश्चन मार्क होना चाहिए। और यहाँ पे जो लेबर की और ड्राइवर की, ऑपरेटर की सैलरी है कंपेयर टू इंडिया बहुत कम, इंडिया से भी बहुत कम है, ठीक है, दो गुना तीन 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 गुना, क्योंकि इंडिया में भी ड्राइवर लोग इजीली पंद्रह बीस हजार रुपए तो कमाते हैं, उससे कम तो नहीं, कम से कम कमाते हैं, ज़्यादा तो तीस भी हो सकता है, चालीस भी हो सकता है, जो भी जैसी कंपनी डिपेंड करता है, कैसी कंपनी है, कैसा बॉस है उसके ऊपर। बट यहाँ पे जो लेबर की और ड्राइवर की, ऑपरेटर की सैलरी है बहुत कम है। तो भाई साहब थोड़ा सा ध्यान में रख के केयरफुली करना, क्योंकि बहुत सारे लोग फ्रॉड करते हैं। मैं मेरा ऐसा नहीं है, मेरे दिल में आप लोग आओ, जॉब पकड़ो और करो अच्छे से, अच्छी बात है, आप अपने फैमिली का सपोर्ट करो पैसे कमा के, बट मेरा कहने का मतलब है गलत तरीके से मत फंसो। मैं भी आया था, मेरा एक रुपये भी खर्चा नहीं हुआ था, आना जाना रहना खाना सब कुछ कंपनी ने पे किया था, ठीक है ना। तो आपको मैंने कंपनी के बारे में बता दिया भाई साहब, कंपनी है, आप बाकी का कंसल्टेंसी से एक एक चीज पता करना। दूसरी चीज एक और बता रहा हूँ कि अगर किस कोई बंदा बहुत ही इंटरेस्टेड है कि हाँ मुझे जाना ही है, तो भाई एक काम करना, कंसल्टेंसी को बोलना कि पहले आप मुझे टिकट दो, पहले मेरा एग्रीमेंट कराओ और टिकट दो, और जब मैं वहाँ पे पहुँच जाऊँगा और जब मुझे जॉब मिल जाएगी तो फिर मैं अपनी सैलरी से आपको पैसे दूंगा, पहले एडवांस से पैसे मत देना। एक चीज़ ध्यान में रखना, अगर वो रियल होएगी कंपनी तो बोल देगी कि हाँ ठीक है, और अगर बीच में कोई फ्रॉड कर रहा है ना तो वो बोलेगी नहीं भैया पहले पैसा दो। तो इसके चक्कर एक भाई ने मेरे को फ़ोन किया, बोला कि भाई मेरे को कहीं जॉब दिला दो। मैं बोला कि हाँ भाई ठीक है, सॉरी फ़ोन नहीं किया था, मैसेज फेसबुक में मेरे को मैसेज किया। मैं बोला ठीक है भाई कहीं रहेगा, क्योंकि वैकेंसी रहेगी तो मैं बुलाऊंगा ना। भाई ने बोला यार कैसे भी करके करा दो, क्योंकि मैंने एक कंसल्टेंसी को डेढ़ लाख रुपए दिए थे जॉब दिलाने के लिए, और बाद में आ, पैसे भी चले गए, कंसल्टेंसी ने कुछ रिस्पॉन्स नहीं किया, और मैंने दूसरे से कर्ज लेके कंसल्टेंसी को दिया है। मेरे माँ बाप बहुत परेशान है, मेरी फैमिली बहुत परेशान है। तो भाई मेरे, बहुत दुनिया बहुत आगे है, और लोग ना लूटने के चक्कर में, फ्रॉड करने के चक्कर में जरा भी नहीं सोचते कि सामने वाला बंदा कैसे कैसे करके पैसे लेके आया है और उसे पे कर रहा है। तो इन चीज़ों का ध्यान में रखना, कंसल्टेंसी से एक नहीं एक हजार बार क्वेश्चन पूछना, जितने तुम्हारे दिल दिमाग में क्वेरीज हैं सारी पूछना, क्योंकि आप इंडिया में नहीं, इंडिया से दूसरे देश में जा रहे हो। तो जब जो चीज़ें आपको सारी चीज़ें सपोर्ट हेल्प इंडिया में मिल जाएगा वो यहाँ पे नहीं मिलेगा, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ों का आप पता कर लेना। और दूसरा मैंने आपको कंपनी के बारे में बता दिया, कंपनी क्या कैसा है, जॉब के इंटरनली कंपनी के अंदर क्या है मुझे नहीं पता है, लेकिन कंपनी है युगांडा में है, रवांडा में है, इनके बहुत सारे प्रोजेक्ट चलते हैं, पुरानी कंपनी है।
और रहा ये, कुछ लोगों ने पूछा कि इसका कितना भाड़ा लगेगा, फ्लाइट का कितना होता है, तो भाई साहब एक साइड का ऑलमोस्ट मिनिमम तो पच्चीस हज़ार रुपये इंडियन करेंसी में मान के ही चलो, फिर पच्चीस के बाद में तीस भी हो सकता है, पैंतीस भी हो सकता है, डिपेंड करता है फ्लाइट्स और एक साइड का। और जैसे कि आपका रहना खाना है तो भाई वो कम, जब आप अगर अप्लाई कर ही रहे हैं, आपकी इच्छा है, तो आप को कंपनी खुद ही बताएगी कि कितना एकोमोडेशन है, रहना खाने का कितना है। जैसे कि रहने आपका खाने का मान के चलो कि पाँच से छः lakh shilling Indian currency sorry Ugandan currency में मिनिमम खाने का तो इतना जाएगा। तो इंडिया के मान के चलो कि कम से कम पाँच दस मतलब कि बारह से तेरह हज़ार रुपये मतलब कि इंडियन करेंसी में मान के चलो, मिनिमम बोल रहा हूँ, मैक्सिमम कितना भी हो सकता है। आप अगर खाना खाने जाते हैं, एक टाइम का भी खाना खाने बाहर जाएंगे तो आपका कम से कम मिनिमम बीस हज़ार शिलिंग तो मान के चलिए, तो बीस हज़ार शिलिंग इंडिया का हो गया आपका चार सौ रुपये, ठीक है। तो चार सौ, पाँच सौ, मिनिमम तीन सौ तो इंडियन करेंसी में मान के चलो कि इससे कम तो खाना नहीं मिलेगा। तो खाने का ब्रेकफास्ट वगैरह समोसा वगैरह लेना है तो आपको ये चालीस पचास रुपए में इंडियन करेंसी में समोसा मिल जाएगा, पकौड़े मिल जाएंगे, सब ऐसे ही मिलता है। बट थोड़ा सा क्या एक्सपेंसिव है, इंडिया से कंपेयर करोगे तो एक्सपेंसिव है। और खाने का हो गया, रहने का तो आपको कंपनी खुद ही प्रोवाइड करेगी, आप पर्सनली लेने जाएंगे तो मिनिमम मान के चलिए कि आपको यहाँ का मिनिमम पाँच five lakh shilling six lakh shilling तो लगेगा ही, ठीक है। तो वो इंडिया का हो गया बारह से तेरह हज़ार चौदह हज़ार रुपये मिनिमम बोल रहा हूँ, इतना तो आपका रूम का भाड़ा जाएगा। तो बेसिकली क्या होता है कि जब कोई कंपनी हायर करती है तो रहना खाना सारी चीज़ें वो मैनेज करती है और इसके बाद में आपको सैलरी देती है। तो आप वो चीज़ें सारी कंफर्म कर लेना जब आप आना, तो जो जो इंटरव्यू में आपको बोला गया है, रहना खाना सैलरी खर्चे जो भी चीज़ें हैं एम्प्लॉयर ने कंपनी ने बोला है, तो आपके कॉन्टैक्ट लेटर में एज it is लिखा होना चाहिए। आप अच्छी तरीके से पढ़ लेना, इसके बाद में साइन करना। अगर आपको नहीं पढ़ना आता है तो जिसको इंग्लिश आती है, अगर लेटर हिंदी में लिखा है तो ठीक है, ऑलमोस्ट इंग्लिश में ही होता है। अगर इंग्लिश में है तो आप किसी से जिसको इंग्लिश आती है तो उसको लेके जाना, पढ़ाना, इसके बाद में सारी चीज़ें समझ के भाई मेरे साइन करना, क्योंकि आप अपना देश छोड़ के जा रहे हो नौकरी के लिए दूसरे देश में। क्योंकि बहुत सारी ऐसी कंपनियां भी हैं, मैं किसी स्पेसिफिक कंपनी के बारे में नहीं बोल रहा हूँ, बट कुछ ऐसी हैं कि जो फ्रॉड करती हैं, जो बोलती हैं, उसके बाद में यहाँ पे फैसिलिटीज़ नहीं मिलती है। तो सारी चीज़ों को कुल मिला के भाई मेरे क्लियर कर लेना। और मेरा ये फिर मैं वही बोलता हूँ कि मेरे हिसाब से पैसे दे के किसी को लाख डेढ़ लाख पचास हज़ार रुपये मत आना, और बाकी का अगर आपको देना है, आपकी इच्छा है तो आपके पैसे हैं, आपकी मर्जी है, आप कर सकते हैं। मेरे को जो कमेंट में आए थे उसके बारे में मैंने आपको बता दिया इस वीडियो में। और बाकी का क्या बता दूं आपको, हाँ जैसे कि यहाँ पे चलो ठीक है, मैंने स्पेसिफिक वीडियो तो बनाया है। यहाँ पे आपको एयरटेल का सिम मिल जाएगा और एम टी एन का सिम मिल जाएगा। तो यहाँ पे कॉल चार्जेस ज़्यादा होते हैं, तो आप यहाँ पे आके आपको इजीली एयरटेल का अगर आपका इंडिया का सिम है तो फिर बंद ही हो जाएगा, आप व्हाट्सअप वगैरह जो चालू कर सकते हो, बाकी का बंद कर लेना। इंडिया की गैलरी में जाके आप पता कर लेना कि कितना क्या चार्जेज हैं, क्योंकि मैं दो साल पहले आया था तो मुझे नहीं पता है, केवल मैं व्हाट्सअप ही यूज करता हूँ तो नॉर्मली हो जाता है यहाँ का डेटा वगैरह। अगर समझो कि आपको डेटा चाहिए तो यहाँ पे मान के चलो कि पाँच, अगर वीकली भी ले रहे हो ना तो पाँच हज़ार का अगर आप लेते हो डेटा तो आपको मिलेगा one point seven seven G B. तो यहाँ पे डेटा बहुत महंगा है। तो अगर आप पाँच सौ छः सौ का लेंगे तो आपको दस पाँच सौ छः सौ इंडियन करेंसी में अगर आप लेते हैं तो एक महीने का आपको दस से पंद्रह जी बी मिलेगा, ठीक है। तो ये हो गया। यहाँ पे एयरटेल का नेटवर्क बहुत अच्छा चलता है। ट्रांसपोर्ट वगैरह यहाँ का जो है तो थोड़ा एक्सपेंसिव है, बट यहाँ की करेंसी से ठीक है। अभी यहाँ पे जैसे कि आप रिक्शा पकड़ते हो वहाँ पे, जैसे मुंबई में है, मैं मुंबई का बता रहा हूँ, बाकी का दूसरी जगह मुझे नहीं पता है। तो अगर मुंबई में जैसे कि बीस रुपये तीस रुपये, तो यहाँ पे आपको रिक्शा नहीं मिलेगा, यहाँ पे बाइक मिलेगी। यहाँ पे बाइक को बोड़ा बोलते हैं, मोटेटो मिलेगा। तो बोड़ा का डिपेंड करता है, अगर आपको तीन किलोमीटर जाना है, चार किलोमीटर जाना है तो ये लेंगे तीन हज़ार चार हज़ार सिलिंग लेंगे, जो कि इंडिया का हो जाएगा साठ से अस्सी रुपये। तो ऐसे यहाँ पे है मोटेटो वगैरह, मतलब जो मिनी बस चलती हैं जैसे इंडिया में, तो वहाँ यहाँ पे भी मिनी बस चलती हैं, तो इधर मोटेटो बोलते हैं। आपने देखा रहेगा मैजिक वगैरह रहती ना, वैसे ही सेम होता है। और दूसरा आपका हो गया ट्रांसपोर्ट बता दिया मैंने, और भाड़ा बीड़ा का बता दिया, खाने पीने का बता दिया, कंपनी के बारे में बता दिया, और करीब करीब मैंने सारी चीज़ें बता दी हैं। तो और ये कंपनी जो है ना रोको कंस्ट्रक्शन, ये कंपाला में ही है, और कंपाला जो है युगांडा का कैपिटल है, ठीक है। जहाँ मैं रहता हूँ वहाँ से दस बारह किलोमीटर है। अभी मैं इसमें कहीं तो रुको मैं आपको बताता हूँ, एक मिनट, मैंने खोला ही था, बता देता हूँ कहाँ पे है ये कंपनी। हम्म ये देखो मैं इसमें दिखा रहा हूँ आपको, एड्रेस दिख रहा है कि नहीं दिख रहा मेरे भाई, इसमें फ्लैश की लाइट ज़्यादा पड़ रही है, फिर भी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ कि इसका एड्रेस है plot one sixty A Kawempe, ten kilometre on Kampala Bombo road. तो मतलब कि ये कंपाला रोड है जो वहाँ से दस किलोमीटर पड़ता है। और इसके काफ़ी सारे ब्रांचेज हैं, रिव्यू वगैरह में इधर पे कुछ भी नहीं पड़ा है तो मुझे नहीं आइडिया है।
और भाई साहब मेरे को यहाँ पे बाकी ज़्यादा कुछ जो जो मिला है तो मैंने बता दिया है। तो यहाँ पे ये कंपनी का भाई ये मैंने देख के आपको बता दिया है। जो भी चीज़ें मैंने आपको बताई है वो गूगल से सर्च करके बताई है। मैं कंपनी को पर्सनली नहीं जानता हूँ, गूगल में सर्च किया है, ये कंपनी है। और जितना मैं आप लोगों के लिए कर सकता था उतना मैं आपको बता दिया। और जॉब वगैरह के बारे में जो भी था इस कंपनी का, और आप लोगों की अभी मर्जी है आप लोग कैसा करते हैं, कैसे कम्युनिकेशन करते हैं, बात करते हैं कंसल्टेंसी से। बट कंसल्टेंसी से बहुत अलर्ट रहना। और क्योंकि मैंने देखा वो कंसल्टेंसी दिल्ली की है, बहुत सारे ऐसे होते हैं लूटने वाले, बट मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि गलत ही हो, बट केयरफुली रहना। और फिर से एक बार बोल रहा हूँ, पैसे दे के मत आना, बाकी आपकी मर्जी, आपके पैसे। सो, अब मैं यहीं पे ये वीडियो क्लोज करता हूँ। और भी अगर आपको कुछ जानना रहेगा तो बताना, मैं आपको बताऊंगा। और तब तक के लिए आ, मैं यहाँ से विदा लेता हूँ। आपका दिन शुभ हो, मंगल हो, आप अच्छे से रहें अपनी फैमिली के साथ में। Bye bye.